हेलो फ्रेंड्स, मैं एडवोकेट विनोद शर्मा अपने चैनल kanoonauraamadmi में आपका एक बार फिर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आ, आपने या आपके किसी रिलेटिव ने या फैमिली मेंबर ने और या किसी जानकार ने दहेज उत्पीड़न यानी कि आईपीसी के section498A का झूठा मुकदमा फेस किया है या फेस कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है, क्योंकि अब अभी हाल ही में माननीय SupremeCourt ने इस संबंध में एक बहुत ही महत्वपूर्ण और अहम जजमेंट दी है। तो दोस्तों, क्या है ये पूरा केस, क्या जजमेंट है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन का बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलता रहे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। माननीय SupremeCourt ने Kahkashan Kausar alias Sonam and another's versus state of Bihar and another's criminal appeal number 195 of 2022 के केस में एक बहुत ही <clears throat> महत्वपूर्ण जजमेंट दी है। और दोस्तों, ये पूरा मैं आपको जजमेंट बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं जो आ, केस का जो फैक्ट्स है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और इस बीच मैं आपको बताऊं कि जो जजमेंट है ये आठ फरवरी 2022 की है, बहुत ही ताज़ी जजमेंट है और माननीय SupremeCourt के <clears throat> डबल बेंच ने इसको डिसाइड किया है। Justice S Abdul Nazeer and justice Krishna Murari की बेंच ने ये जजमेंट दिया है। तो दोस्तों, केस के फैक्ट्स क्या हैं, इसमें जो कंप्लेनेंट है तरन्नुम अख्तर एलियस सोनी, उनकी शादी मोहम्मद इकराम के साथ हुई थी एक आठ अठारह नौ दो हज़ार सत्रह को आ, उनकी मैरिज हुई। उसके बाद 11 दिसंबर 2017 को वाइफ ने, यानी कि जो इसमें कंप्लेनेंट है तरन्नुम अख्तर, उन्होंने अपने पति के खिलाफ और अपने ससुराल वालों के खिलाफ फर्स्ट जो है कंप्लेंट डाली मजिस्ट्रेट के सामने और उसमें जो है उन्होंने आरोप लगाया कि जो है दहेज के लिए मुझे तंग किया जाता है और मारपीट की जाती है, तो जो है इसलिए इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो दोस्तों, जब ये केस माननीय सीजीएम यानी कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की कोर्ट में चला तो उन्होंने जो भी केस के फैक्ट्स थे उसके मुताबिक केवल पति के खिलाफ चार सौ अठानवे ए और 323 का केस उन्होंने जो है समनिंग के लिए रखा। बाकी सबको जो जो सास थी इसमें, ननद थी, देवर थे या और फैमिली मेंबर्स थे, कुल मिला के सात फैमिली मेंबर्स इसमें हस्बैंड को मिलाकर जो है जिनके खिलाफ कंप्लेंट की गई थी, उनको सभी को जो है छोड़ दिया माननीय कोर्ट ने, क्योंकि किसी के भी खिलाफ कोई स्पेसिफिक एलिगेशन नहीं था, जेनरिक टाइप के एलिगेशन थे, जो उसमें जो है कोई डेट वगैरह नहीं थी क्रुएलिटी की या को और भी कोई जो है उसमें सब्सटेंस नहीं था पर्टिकुलर, इसलिए उनको छोड़ दिया गया। और बाद में पत्नी ने पति के साथ समझौता कर लिया और उनका रेजुलेशन हो गया और फिर पत्नी पति के पास आकर रहने लग जाती है। लेकिन एक अप्रैल 2019 को, यानी कि करीब दो साल बीत जाने के बाद, पत्नी ने एक और जो है कंप्लेंट की, इस बार एक एफआईआर दर्ज कराई सात लोगों के खिलाफ पति समेत। इसमें सेक्शन लगे 341 यानी कि रास्ता रोकना, तीन सौ तेईस मारपीट, थ्री सेवेंटी नाइन कोई चीज़ पत्नी की अगर कोई चुराई हो, <clears throat> थ्री फिफ्टी फोर छेड़खानी महिलाओं के साथ, चार सौ अठानवे ए यानी कि दहेज प्रताड़ना, और उसके साथ जो कॉमन एक लगती है, अगर कॉमन इंटेंशन है तो थर्टी फोर आईपीसी की लगती है। तो ये एक एफआईआर जो है दर्ज की गई और इसमें एलिगेशन ये लगाए गए कि पत्नी को कार के लिए मजबूर किया गया, कार लाने के लिए, और परिवार वालों ने, ससुराल वालों ने कहा कि अगर तुम दहेज में कार लेकर नहीं आती हो तो तुम्हारी प्रेगनेंसी को ज़बरदस्ती टर्मिनेट कर दिया जाएगा। तो इसमें जो हस्बैंड ने जो है एक रिट पिटीशन फाइल की, criminal writ petition Patna high court में for quashing of FIR under section 482 of CrPC. लेकिन माननीय patna हाई कोर्ट ने उनकी ये रिट को खारिज कर दिया, क्योंकि माननीय हाई कोर्ट ने कहा कि प्राइमा फेसी जो एफआईआर को देख के लगता है कि there is a commission of offence. और फिर ये जो है एक रिट पिटीशन जो है माननीय SupremeCourt में डाली गई एफआईआर को क्वाश करने के लिए, और वहाँ पे जो एपेलेंट्स है इस केस में, यानी कि जो inlaws हैं, उन्होंने अपनी दलीलें दी कि पुलिस ऑफिसर ने एफआईआर दर्ज करने से पहले कोई भी इंक्वायरी नहीं की जो कि मैंडेटरी है इस इस ऐसे ऐसे केसेस में, क्योंकि Lalita Kumari versus government of UP and others others में इसका प्रावधान है कि चार सौ अठानवे ए की जब भी एफआईआर दर्ज की जाएगी तो पहले प्रॉपर इंक्वायरी कंडक्ट की जाएगी पुलिस ऑफिसर के द्वारा, उसके बाद ही एफआईआर दर्ज हो सकती है। और दूसरा उन्होंने दलील दी कि motive of FIR is revengeful, यानी कि जो कंप्लेनेंट है, पत्नी है, उन्होंने ससुराल वालों से और पति से जो है बदला लेने के लिए उनके खिलाफ झूठे एलिगेशन लगाए हैं और इसलिए इसको जो है क्वाश किया जाए एफआईआर को। और इसमें जो जो रेस्पोंडेंट है इस केस में, यानी कि जो वाइफ है, उन्होंने कहा कि आईओ जो है इस केस में उन्होंने सात व्यक्तियों के खिलाफ, जो इन लॉज थे, सात व्यक्तियों के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन की है, चालान पेश किया है, इसलिए एफआईआर में जो आरोप हैं वो सब सही हैं। और उन्होंने ये रिट्रेट किया कि जो dowry की जो क्रुएल्टी थी वो उन पर हुई है, उनके साथ मारपीट की गई है। तो माननीय Supremecourt ने दोनों पक्षों को सुनते हुए इसमें कहा, इसमें जो एक सवाल था उनके सामने कि क्या समा, आरोप सामान्य नेचर के हैं, ओमनिबस टाइप के हैं, जेनरिक टाइप के एलिगेशन हैं, या कोई स्पेसिफिक टाइप के एलिगेशन इस एफआईआर में लगाई गए हैं। क्योंकि जो माननीय Supremecourt ने कहा है कि जो चार सौ अठानवे ए है वो matrimonialdisputes में एक, एक ऐसे वेपन के तौर पे इस्तेमाल किया जाना, किया जाता है ताकि जो है इन लॉज को से बदला लिया जाए या उनको झूठे आरोपों में फंसाया जा सके, क्योंकि एक ऐसी टेंडेंसी बढ़ रही है कि 498A को लगाकर जो इन लॉज हैं उनको परेशान किया जाए। तो माननीय SupremeCourt ने कहा कि there is an increased tendency to employ provisions of 498A as instruments to settle personal scores against husband and his relative, यानी कि 498A एक ऐसा प्रोविज़न बन गया है कि एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट बन गया है कि ससुराल वालों से कोई उनका बदला लेना हो या अपना पर्सनल स्कोर सेटल करना हो तो उनके खिलाफ 498A का केस दर्ज करवा दो, जिससे बहुत नुकसान होता है इन लॉज का। और माननीय SupremeCourt ने समय-समय पर बहुत सारे केसेस में 498A के केसेस में जो, जो फैसले दिए हैं वो पति के यानी कि इन लॉज के हक में दिए हैं, क्योंकि बहुत सारी कंप्लेंट्स झूठी पाई गई। जैसे अगर मैं आपको कुछ केस गिनवाऊं, Rajesh Kumar versus state of UP, इसमें एक ऐसी जजमेंट आई है Arnesh Kumar versus state of Bihar, Preeti Gupta and another's versus state of Jharkhand, Geetu Mehrotra versus state of UP. ये गीतू मेहरोत्रा का जो केस है बहुत ही फेमस हुआ था। और इसके अलावा K Subba Rao versus state of Telangana, इन सभी केसेस में माननीय SupremeCourt ने 498A के मिसयूज़ पर कंसर्न जताया और जो है फेवरेबल जजमेंट्स दी inlaws के पक्ष में और झूठी कंप्लेंट को जो है सेटिसाइड किया। तो ऐसे में जो है इन जजमेंट्स में ये क्लियरली डेमोस्ट्रेट है कि section498A का मिसयूज़ किया जाता है और जिसका एक लॉन्ग टर्म असर inlaws पर पड़ता है, क्योंकि जो inlaws में कई मेंबर जो है वो अभी फॉर्मेटिव एज में होते हैं या जो है अनएम्प्लॉयड होते हैं, तो उनको जो है एफआईआर के चलते आ, नौकरी मिलना मुश्किल होता है और इसके उनको जो है लॉन्ग टर्म रेपरकशंस झेलने पड़ते हैं। इसलिए false implication by way of general omnibus allegations ये ठीक नहीं है, क्योंकि जब भी क्रिमिनल केस में कोई एलिगेशन लगाए जाते हैं, ख़ास तौर पे मारपीट के या क्रुएल्टी के, तो वो बहुत ही स्पेसिफिक होने चाहिए, किस दिन किस समय जो है इस तरह का अपराध हुआ उनके खिलाफ। लेकिन ऐसे इस केस में कोई भी स्पेसिफिक एलिगेशन नहीं था, ओमनीबस टाइप के एलिगेशन लगाए हुए थे, जिसे माननीय SupremeCourt ने बहुत ही जेनरिक कहा है। और अंत में अपने जो उन्होंने जजमेंट में कहा है माननीय SupremeCourt ने कि general allegations were levelled, no specific और distinct allegation, none was attributed to any specific role in harassment. यानी कि जो एलिगेशंस हैं सभी जेनरिक हैं, कोई स्पेसिफिक नहीं है। और जितने भी लोगों का एफआईआर में नाम दर्ज किया गया है, किसी को भी कोई रोल एट्रीब्यूट नहीं किया है कि इस बंदे ने क्या किया मेरे खिलाफ, इसने क्या किया, उनमें किसी का भी कोई एट्रीब्यूशन नहीं है कोई क्राइम का, सिर्फ उनके नाम लिखवाए गए हैं। तो माननीय SupremeCourt ने इसे abuse of process of law बताया है इस केस में, और एफआईआर को क्वाश करने के आदेश दिए। और जो patna हाई कोर्ट का जो डिसीजन था, यानी कि जो उन्होंने जो क्रिमिनल रिट पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया था, उनके उस ऑर्डर को माननीय SupremeCourt ने सेटिसाइड किया। तो दोस्तों, 498A के जो है मिसयूज ऑफ 498A पे माननीय SupremeCourt की बहुत सारी जजमेंट आई हैं। और अगर आप भी आप भी ऐसे किसी केस से पीड़ित हैं कि बहू ने आपके खिलाफ कोई झूठी 498A की dowry की कोई झूठी कंप्लेंट करवाई है, तो आप इन जजमेंट्स को कोट करके, आप इन जजमेंट्स का हवाला दे के आप अपने केस में अपना बचाव कर सकते हैं।